हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ सोया चिली। इसके लिए मैंने दो लीटर पानी ले लिया है, इसे गर्म करने रख दिया है। इसमें एक चम्मच हमने नमक ऐड किया है और साथ ही साथ तीन कप हमने यहाँ पर सोया चंक्स ले लिए हैं। इसे लगभग पाँच से छः मिनट हमने उबाल लिया है और इसे ठंडा होने पर हल्के हाथों से इसे निचोड़ लिया है। अब इसमें लगभग एक चौथाई कप हमने दही ऐड किया है। दो टेबल स्पून हमने यहाँ पर जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया है। एक टेबल स्पून हमने यहाँ पर नमक डाला है और एक टेबल स्पून हमने काली मिर्च पाउडर और एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर यहाँ पर ऐड किया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम तीन टेबल स्पून मैदा मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने कॉर्नफ्लोर नहीं डाला है, यहाँ पर मैंने मैदे का यूज़ किया है। कॉर्नफ्लोर हम यहाँ पर ग्रेवी बनाते समय यूज़ करेंगे। अब मैरिनेट हुए इसे पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। एक फ्राई पैन में हमने टू टेबल स्पून ऑयल ले लिया है और हमारे सोया चंक को हम दो बैचेस में शैलो फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने इसे और हेल्दी बनाने के लिए शैलो फ्राई किया है। इसे शैलो फ्राई करने में लगभग पंद्रह से बीस मिनट लग जाएगा। इसे हमें लो फ्लेम पर ही शैलो फ्राई करना है। अब ये दूसरा बैच भी हमने इसे डाल दिया है फ्राई पैन में। इसे भी लगभग पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे हमें शैलो फ्राई करने में। अब सोया चंक फ्राई हो चुके हैं। अब एक पैन में हम टू टेबल स्पून ऑयल लेंगे और इसमें लगभग एक इंच बारीक कटा हुआ अदरक का टुकड़ा हम डालेंगे और साथ ही साथ लहसुन की चार से पाँच कलियाँ बारीक कट करके हम इसमें डाल देंगे और दो ग्रीन चिली भी स्लिट करके हम इसमें डाल देंगे और बारीक कटा हुआ प्याज भी हम इसे हल्का भुरा होने तक सेकेंगे। अब हमने एक प्याज और शिमला मिर्च को स्क्वायर शेप में काट लिया है और वो भी इसे हम फ्राई करने के लिए डाल देंगे। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है हमें, इसका खाते समय हल्का सा क्रंच हमें लगना चाहिए। इसे थोड़ी देर अच्छे से चलाएंगे और ढक कर थोड़ी देर लगभग लगभग दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। अब हम इसमें अपने सॉसेज डालेंगे। सबसे पहले हमने टू टेबल स्पून इसमें रेड चिली सॉस डाला है। इसके बाद हमने टू टेबल स्पून विनेगर डाला है। इसके बाद हमने यहाँ पर टोमेटो सॉस डाला है टू टेबल स्पून और इसे अच्छी तरह से चलाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर हमने यहाँ पर टू टेबल स्पून पानी में मिक्स करके कॉर्नफ्लोर डाल दिया है और हाफ कप पानी हमने अलग से डाल दिया है। ये सोया सॉस डाल दिया है हमने टू टेबल स्पून। इसे अच्छी तरह से चलाएंगे। हाफ कप और पानी इसमें हम मिक्स करेंगे। अब एक टेबल स्पून हम इसमें नमक डालेंगे। एक टेबल स्पून हमने इसमें चीनी डाली है ताकि इसका टेस्ट बैलेंस हो जाए, क्योंकि हमने इसमें विनेगर भी डाला था और सॉसेज हमारे खट्टे होते ही हैं, इसलिए एक टेबल स्पून शुगर डालने से ये इसका खट्टापन है जो वो बैलेंस हो जाएगा। इसे अच्छी तरह से चलाएंगे और हमारे सोया चंक्स इसमें ऐड कर देंगे।
इस तरह से सारे सोया चंक हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे जब तक हम पकाएंगे तब तक कि इसमें इन सॉसेस की हल्की सी कोटिंग ना हो जाए हमारे सोया चंक्स पर। लगभग पाँच मिनट हम इसे पकाएंगे। लीजिए, अब तैयार है हमारा सोया चिली। ऊपर से हम इस पर स्प्रिंग ऑनियन से इसे गार्निश कर देंगे। अब इसकी प्लेटिंग कर देते हैं। दोस्तों, अगर कुछ डिफरेंट खाने का मन हो तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये हेल्दी तो होता ही है, साथ ही साथ मैंने इसे बहुत ही कम ऑयल में बनाया है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए।
फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दोस्तों, मैं छाया मिलती हूँ आपसे अपनी अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, खुश रहे।